Hello everyone, welcome to Rajasthan Adda247। तो भाई कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ हस्त पुष्ट स्वस्थ और मस्त होंगे। तो भाई देखो, कल मैंने आपको बायोटेक जो है पूरा पोर्शन पूरा कंप्लीट करा दिया था। आज मैं आपको जो कराऊंगी वो इसके एमसीक्यू कराऊंगी। थोड़ा बहुत आपको इसमें जेनेटिक का पोर्शन लग सकता है, परंतु हम जेनेटिक वाले पोर्शन को भी आगे पढ़ने वाले हैं, तो चिंता नहीं लेना है, ठीक है। फिलहाल एमसीक्यू अटेम्प्ट कर लेते हैं, अटेम्प्ट होंगे दी बेस्ट, नहीं अटेम्प्ट होंगे थ्योरी कराऊंगी आपका आगे वाले जेनेटिक वाले चैप्टर की, उसके बाद फिर आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो पहले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं और आपका पहला प्रश्न क्या है भैया आज का? पहला प्रश्न है कि निम्न में से किस प्रकार का आरएनए आरएनए पर प्रसंस्करण में भाग लेता है? एमआरएनए, टीआरएनए, छोटे नाभिकीय आरएनए, विभाज विजातीय नाभिकीय आरएनए। जल्दी बताओ कौन से आरएनए आपके आरएनए प्रसंस्करण में कार्य लेते हैं। दिल खुश, नमस्ते भैया, नमस्ते, कैसे हैं आप, कैसे होते हैं? तो भाई इसका आंसर आपका हो जाएगा टीआरएनए। बिना सोचे समझे क्या कर दोगे आप, इसका आंसर टीआरएनए कर दोगे, ठीक है। टीआरएनए क्या होएगा आपका? टी से याद रखना, टी से ट्रांसपोर्ट, टी से ट्रांसफर, ठीक है। तो ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट रोल पहुंचाता है, ठीक है। तो बस ऐसे याद कर लेना कि जो वहां पे ट्रांसफर होना है, आरएनए से आरएनए बनना है, तो उसके लिए आपका टीआरएनए बहुत आवश्यक होता है। वैसे टीआरएनए का मतलब ट्रांसफर या ट्रांसपोर्ट नहीं होता है, ठीक है। आगे अगर मैं चलूं, आप आगे प्रश्न है आपका कि एक संकर पादप प्रारूप का प्रजनन करने हेतु वांछित गुणों वाले दो प्रजातियों का प्रयोग करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? निराई, पादप प्रजनन, परागण या फिर खेतीबाड़ी। जल्दी बताओ क्या कहलाती है, क्या कहलाती है? ये तो मैंने कराया था, जल्दी बताओ, मैंने बायोटेक के एप्लीकेशन में बताया था, इसका क्या हो जाएगा आंसर एवरीवन? हम्म जल्दी बताओ। तो उसको हम क्या कह देंगे भैया? पादप प्रजनन, यानी कि आपका प्लांट ब्रीडिंग। देखो ये मैंने आपको बताया था ना कि मान लो मेरे को कोई एक ऐसा लक्षण है, ठीक है, जो एक आपका नए दूसरे पेड़ में चाहिए, एक दूसरा पेड़ है उसका उसका भी लक्षण चाहिए, तो मैं क्या करूंगी, एक पेड़ ये, एक पेड़ ये, दोनों की मुझे लक्षण चाहिए, इन दोनों का संकरण करा दूंगी, तो जिससे मुझे जो रिजल्ट चाहिए होंगे उसका भी मिल जाएगा, इसका भी मिल जाएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पे बी आंसर बहुत सही हो जाएगा, दिलखुश ने बहुत सही आंसर किया है। इसी के साथ अगले प्रश्न पे चलते हैं कि वांछित पादपों के बीच प्रतिसंकरण में निम्नलिखित कौन सा कार्य किया जाता है? ठीक है, पहला है जनन द्रव्य का संग्रहण, या फिर नर पादप से पुष्पज कणों का नर पादप के पुष्प के वृत्तिकाग्र पर स्थापन। बड़ा लंबा चौड़ा हो गया है, पर आपको ये करना पड़ेगा। मादा पुष्प से पुष्प जन कणों का नर पादप के पुष्प के वर्तिकाग्र पर स्थापन, या फिर रोग मुक्त और उपयुक्त फसल का चयन। जल्दी बताओ कौन सा कार्य किया जाता है वांछित पादपों में? वांछित पादपों में तो भाई वांछित पादपों में क्या करते हैं हम, आपके जो नर के पुष्पज कण होते हैं यानी कि परागण होते हैं, ठीक है, उसको हम क्या कर देते हैं, यहाँ पे मादा हो जाना चाहिए, यहाँ पे मादा हो जाएगा, मादा, उसको हम जो आपकी मादा होगी दूसरे वाली उसके ऊपर ट्रांसफर कर देंगे, ठीक है, यानी कि आपका यहाँ भी आंसर बी वाला सही हो जाएगा, ठीक है। इसी के साथ अगला प्रश्न है कि डैश वयस्क दैहिक कोशिका से कोशिका से क्लोन किया जाने वाला सबसे पहला स्तनपायी है। तो सबसे पहले क्लोन किया गया था वो कौन सा था? गाय, भेड़, खरगोश, खरगोश, ये श में ही दिक्कत है, या फिर कुत्ता। जल्दी बताओ कौन किया था सबसे पहले आपका? डोली, ध्यान है डोली, डोली बिंद्रानी बताई थी अच्छे से। देखो आपकी जो सबसे पहले ट्रांसजेनिक एनिमल थी, जो सबसे पहला जीव जिसका संस्करण आपका हुआ था वो थी डोली। अब ये डोली डोली बिंद्रा नहीं है भैया, कहीं सोचो मेरे बाप पे मत जाना वो वाली डोली है, आहा, ये आपकी भेड़ वाली डोली है, ठीक है। आपका यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा? सेकंड हो जाएगा, भेड़ वाला हो जाएगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है कि जीएमओ है क्या? ये श पे हर कहीं दिक्कत आ रही है मेरे ख्याल से, अनुवांशिक, ये श कि अनुवांशिक उत्परिवर्तित जीव, अनुवांशिक आधुनिक जीव, या फिर अनुवांशिक रूपांतरित जीव, या फिर अनुवांशिक मृत जीव। श श श। Dolly, good afternoon, good afternoon, बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा? जीएमओ कल बताया था ना, और आपके लिए इंपॉर्टेंट एलडीसी वालों 2018 में आया हुआ पेपर है ये, 2018 के अंदर आए हुए हैं प्रश्न। ये जितने भी मैं आपको प्रश्न कराऊंगी याद रखना ये आपके पेपर में आ चुके होंगे, जरूर आ चुके होंगे, या फिर ये आएंगे, तो इन प्रश्न से आपका पेपर अटेम्प्ट हो जाएगा, तो इन पे ध्यान दो, ठीक है। रूपांतरित, रूपांतरित हो जाएगा, सी वाली हो जाएगी। अरे बी कैसे होएगी बेटा? सी। आधुनिक, अनुवांशिक आधुनिक जीव नहीं था, रूपांतरित था, मॉडिफाइड जीएमओ, रूपांतरित। जीएमओ का मतलब क्या था? जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म, जिसका जेनेटिक मेकअप हमने चेंज कर दिया था, वो आपका जीएमओ था। तो आपको यहाँ पे थर्ड वाला आंसर हो जाना चाहिए कि नहीं हो जाना चाहिए? हो जाना चाहिए ना। तो आप बी कैसे बोल रहे हो? आधुनिक जीव नहीं बोलते उनको। अगला है, जैव में यकायक पैतृक परिवर्तन को क्या कहते हैं? प्रजनन, क्लोन चयन, अनुकूलिता, उत्परिवर्तन। जल्दी बताओ क्या कहते हैं? सी।
अरे भैया क्या कर रहे हो? नहीं, अरे मान लो एकदम से कुछ ऐसा चेंज हो गया, कोई आपकी बहुत हाई फ्रीक्वेंसी की लाइट गिर गई, उसके संपर्क में आ गए, तो आपका जेनेटिक मेकअप भी फिर भी चेंज हो जाएगा। और अब की बार आपका वो अच्छे के लिए नहीं होता, हर बार, कई बार बुरा भी हो जाता है, जिसको म्यूटेशन कहते हैं, उत्परिवर्तन कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपका उत्परिवर्तन हो जाएगा, यानी कि म्यूटेशन हो जाएगी, ठीक है। डी, विजय लक्ष्मी ने सही आंसर किया है। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किस जीवाणु से प्रतिबंधित एंजाइम प्राप्त होते हैं? पहला है ई कोलाई, दूसरा है आई एक्वाटिकस, या फिर एच एलुएंजी, या फिर ये सभी। जल्दी बताओ किस जीवाणु से प्रतिबंधित एंजाइम प्राप्त होते हैं? प्रतिबंधित रेस्ट्रिक्शन एंजाइम जो आपके काटते थे, ऐसे कैंची की तरह काम कर रहे थे, आणविक कैंची की तरह। जल्दी बताओ सातवें का आंसर। और मैंने आपको बताया था कि आपका बैक्टीरिया से भी आप ढूंढ सकते हैं इसको, और ई कोलाई तो इसका इंपॉर्टेंट है ही सोर्स, ई कोलाई से तो होता ही होता है, इसके साथ दूसरे भी हैं। तो मैंने तब कहा कि इसके साथ दूसरे हैं, तो मेरा मतलब था आई एक्वाटिकस से या फिर एच इन्फ्लुएंजी से, ठीक है। तो आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा ये सभी, ये क्या हो जाएगा, ये सभी सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि सर्वप्रथम प्रयोगशाला में जीन का संश्लेषण, जीन का संश्लेषण करने वाले वैज्ञानिक कौन थे? मेंडल, डार्विन, वॉटसन, खुराना। जल्दी बताओ जीन के लिए कौन थे? हर्षिता ने सही कहा है डी, खुराना। बहुत सही Harshita, very good, D Khorana will be your correct answer. अगला प्रश्न है आपका कि केंद्रीय डोगमा रिवर्स की खोज के लिए सन 1975 में नोबेल पुरस्कार से किसको सम्मानित किया गया? मोडा, मोनाड, डाल्टन, खुराना, बाल्टीमोर। देखो ये क्वेश्चन जो, जो आपकी हैं बायोटेक्नोलॉजी के और जेनेटिक के मिक्स आपको लगेंगे, परंतु ये आपके जेनेटिक वाले पोर्शन में काउंट अप होते हैं, ठीक है। आपने सिर्फ बायोटेक पढ़ा है, जेनेटिक मेकअप वगैरह आप नहीं पढ़ा है, है ना। तो ये आपको मैं नेक्स्ट क्लास में कराने वाली हूँ, ठीक है। हरगोविंद खुराना, बहुत सही, बहुत सही, डी, इसका भी आंसर डी। सुमित जैन ने सही आंसर दिया है बाल्टीमोर, डी, वेरी गुड। अगला प्रश्न है आपका कि यदि एक विशिष्ट, ये शह, ये विशिष्ट अमीनो अम्ल के लिए तीन न्यूक्लियोटाइडों के क्रम के सीन पर चार न्यूक्लियोटाइड का क्रम प्रयुक्त हो जाए तो सैद्धांतिक रूप से उसके कितने विशिष्ट अमीनो अम्ल कोडित हो जाएंगे? यानी कि मान लो आपको पता है ना तीन का ट्रिपलेट होता है, तीन से बनते हैं ऐसे तीन। ओके ओके, दिख तो रहा है, शुक्र है। जल्दी बताओ डी।
ड नहीं, दो सौ छप्पन हो जाएंगे। कितने हो जाएंगे? दो सौ छप्पन। तो ए आंसर हो जाएगा, यहाँ पे ए आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि एक संवाहक, अरे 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 चलो यहाँ पे है ऑप्शंस। एक संवाहक एक वाहक डीएनए अणु होता है जिसके साथ मानव डीएनए का टुकड़ा संयोजित किया जाता है। डीएनए स्थानांतरण के समय पे प्रयुक्त संवाहक सूक्ष्म से बृहद की ओर बताना है। यानी कि मैंने आपको पोस्टमैन बताए थे ना कि पोस्टमैन होते हैं आपके कुछ, यानी कि जो आपकी डीएनए को एक जीव से दूसरे जीव में भेज देते हैं खुद के अंदर रेप्लिकेट करके, और आगे जाके फिर रेप्लिकेट कराते हैं, है ना, वेक्टर, संवाहक। तो आपको ये बताना है कि बड़े साइज का संवाहक कौन है, छोटा वाला कौन सा, बढ़ते हुए क्रम में बताना है, छोटे से बड़े क्रम की तरफ बताना है। पहला है जीवाणु भोजी प्लाज्मिड वीएस कॉस्मिड आपका, उसके बाद कॉस्मिड प्लास्टिड जीवाणु भोजी बीएस बैक जिसको कहते हैं बैक, बीएसी बैक। अच्छा, प्लास्टिड जीवाणु भोजी कॉस्मिड बीएसी यानी कि बैक, बीएसी यानी कि बैक, कॉस्मिड प्लाज्मिड जीवाणु भोजी। जल्दी बताओ कौन सा सीक्वेंस सही हो जाएगा। ओके, टेंथ का क क क, ठीक है। तो भाई यहाँ पे आपका सी वाला आंसर सही हो जाएगा। सबसे छोटा आपका होता है जीवा प्लाज्मिड, सॉरी सबसे छोटा क्या होता है, प्लाज्मिड आपका होता है। उसके बाद जो आपका होता है बैक्टीरियोफेज होता है, क्या होता है, बैक्टीरियोफेज यानी कि जीवाणु भूमि। उसके बाद आपका कॉस्मिड हो जाता है, उसके बाद आपका बैक हो जाता है, ठीक है। उसके बाद आपका क्या हो जाएगा, बैक हो जाएगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं कि गुणसूत्रों के जाल को अभिरंजित नहीं कर सकता, क्रिस्टल वॉयलेट से, फ्यूजिलन अभिरंजक से, कार्मिन से या फिर हिमेटोजाइलिन से। जल्दी बताओ किससे हम क्रोमोसोम को स्टेन नहीं कर सकते, गुणसूत्रों के जाल को रंगित नहीं कर सकते। सबसे पहले फ्लेमिंग ने किया था, सबसे पहले फ्लेमिंग ने किया था। <clears throat> जल्दी बताओ। हम्म हम्म जल्दी बताओ, नहीं करने की बात हुई है ना, बता सकते हो इसका तो। नमस्ते भाई, नमस्ते सुरभि।
भाई तो इसका आंसर ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। क्रिस्टल वॉयलेट से कार्मिन का आप इस्तेमाल कर सकते हैं, फ्यूजलन का कर सकते हैं, हिमेटोजाइलिन का कर सकते हैं, परंतु क्रिस्टल वॉयलेट का नहीं करते हैं। इसी के साथ अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि जीनों के साथ साथ वंशागति की परिघटना तथा पैतृक युग्मकों को संतति में बनाए रखने को हम क्या कह देते हैं? जीन विनियम, सहलगनता, प्रतीत संकरण, विसंयोजन। जल्दी बताओ। ए, आशु ए के, नमस्ते भैया, नमस्ते। <laughs> गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून। जल्दी बताओ। सहलगनता क्या हो जाएगा? सहलगनता, लिंकेज क्या हो जाएगा? लिंकेज, सहलगनता। बी, विजय लक्ष्मी ने सही आंसर किया है। डीएनए की सबसे छोटी इकाई जो पुनर्योजन के लिए सक्षम होती है, पहला है सिस्ट्रॉन, फिर न्यूट्रॉन, एलील, रिकॉन। जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। बी, जल्दी बताओ भैया, ऐसे काम कैसे चलेगा तब तक आंसर नहीं करोगे तो। हम्म, रिकॉन, रिकॉन, रिकॉन। मैंने छोटी इकाई की बात नहीं की जो सबसे छोटी हो, जो छोटी हो परंतु पुनर्योजन भी करे। कोई मजाक नहीं उड़ा रहा है आशु कि कोई भी नहीं उड़ा रहा है, कोई भी नहीं उड़ा रहा है, डोंट वरी, ठीक है। अगला प्रश्न है आपका कि नीचे दी गई तालिका में गलत मिलाई गई मतों को चुनिए। कौन सा गलत मिलाया गया है भाई? ये आपका अनुवांशिक कूट है, ये अमीनो अम्ल है। जीसीए एलेनिन के लिए, सीजीए प्रोलिन के लिए, एसीजी थियोनिन के लिए, जीएसी एस्पार्ट एस्पार्टिक अम्ल के लिए। जल्दी बताओ।
जल्दी बताओ। दिलखुश ने कहा है सी, यानी कि थ्रियोनिन के लिए। ओके, परंतु आपका यहाँ पे ये वाला गलत हो जाएगा, बी वाला, बी। क्या हो गया सुरभि तुमको, क्या हो गया? अगला प्रश्न है कि इच्छा से जीनों का परख नली हस्तोपचार है क्या? आनुवांशिक इंजीनियरिंग, जैव अनुवांशिकी या फिर जैव इंजीनियरिंग, ऊतक संवर्धन। जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। प्रोलीन तो ठीक है, आगे वाले का बताओ सिक्सटींथ का, वो तो ठीक है, उसमें तो कोई तकलीफ नहीं है। इच्छा की बात होती है तो आपका क्या आ जाएगा भाई? आनुवांशिक इंजीनियरिंग। क्या आ जाएगा? आनुवांशिक इंजीनियरिंग। अच्छा नींद आ रही है, क्यों आ रही है भैया? मुंह धो लो, अभी तो बारह ही बजे हैं। हरित लवक का डीएनए क्या है? रेखित, अंडाकार, वृत्ताकार, वृत्ताकार। जल्दी बताओ कैसा डीएनए होता है? दोहरी झिल्ली होती है, खुद का डीएनए होता है हरित लवक में। और कैसा होता है प्लाज्मिड? बी, विजय लक्ष्मी जोशी ने कहा है बी, सुरभि ने कहा है ए। सुरभि ने सही कहा है जो है कि रेखित, जो कि है रेखित, रेखित। ओके वेरी गुड। इसी के साथ अगला प्रश्न है कि वह ट्रिपलेट कोड जो अनुवाद प्रक्रिया को रोकती है, रोकती है, वह कौन सी हो जाएगी? A U G, U A A, U A C, U G G. जल्दी बताओ, ट्रांसलेशन प्रोसेस को जो रोकती है। ए, यू ए जी नहीं, यू ए ए हो जाएगा। यू ए ए स्टॉपिंग कोडोन होता है, तो second will be your correct answer, U A A. ठीक है, अगला प्रश्न है आपका कि डैश ने अधिग्रहित चरित्र की विरासत के सिद्धांत प्रतिपादित किया। किसने किया भैया आपका? जीन बैप्टिस्ट लैमार्क ने, अगस्त वाइजमैन ने, या फिर जॉर्ज मेंडल ने, या फिर चार्ल्स डार्विन ने। इनहेरिटेंस का, इनहेरिटेंस वाला विरासत का सिद्धांत किसने दिया था?
लेमार्क ने। किसने? लेमार्क, लेमार्क। अगला है कि काइमेरिक डीएनए कहलाता है क्या? Mitochondrial DNA, ribosomal DNA, plastid DNA, पुनः संयोजन डीएनए। काइमेरिक, काइमेरिक। तो फोर्थ आपका सही आंसर यहाँ पे हो जाएगा पुनः संयोजन डीएनए, क्योंकि उसी को तब हम जोड़ते हैं तो उस समय पे उसको एक टर्म दी जाती है काइमेरिक की। ठीक है, तो आपका यहाँ पे डी वाला आंसर हो जाएगा। मैम प्लेलिस्ट तो बंद, हाँ प्लेलिस्ट आपकी बनी हुई है दीपक कुमार जी, बनी हुई है। आप नीचे जाओगे प्लेलिस्ट में तो उधर आपको मेरी अलग से प्लेलिस्ट मिल जाएगी। वीडियो की जो एक दो हुई है, एनसीईआरटी की जो एक दो हुई है, साथ में आपकी एलडीसी की जो चल रही है सबकी अलग प्लेलिस्ट आपको मिलेगी। अगला प्रश्न है कि जेनेटिक कोड की खोज किसने की? विलियम हार्वे ने, हरविंद खुराना ने, लुइस पाश्चर ने, या फिर एफ बैंटिंग ने, या फिर एफ बैंटिंग ने। कौन थे बताओ? हाँ, हरविंद, हरगोविंद खुराना, हरगोविंद खुराना। अगला प्रश्न है कि टीआई प्लाज्मिड जो अनुवांशिक इंजीनियरिंग में प्रयुक्त होता है, प्राप्त होता है क्या, कहाँ से? बेसिलस थुरिंजिएंसिस से, इस्चर इस्चेरिचिया से, या फिर एग्रोबैक्टीरियम से, या फिर एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेसिएंस से, फेसिएंस से। जल्दी बताओ।
डी हो जाएगा भैया, डी बहुत डिफिकल्ट है, कोई नहीं, इजी लगेंगे, इजी लगेंगे, दिक्कत मत लो, इजी लगेंगे। ये तो सिर्फ थोड़ी सी शुरुआत है, आपको वैसे लग रहा है, है नहीं, है नहीं, डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन अनुवांशिक रूप से रूपांतरित फसलों के लिए सत्य नहीं है? कि अनुवांशिक रूपांतरण फसलों को अजैविक तनाव के प्रति सहनशील बनाते हैं, या फिर अनुवांशिक रूपांतरण रासायनिक पीड़ना पीड़नाशकों पर निर्भरता का काम करते हैं, या फिर जो आपके अनुवांशिक रूपांतरण होते हैं वो खनिज उपयोगा की क्षमता बढ़ाते हैं, या फिर वो फसल काटने के बाद होने वाली हानियों को कम करते हैं। तो जल्दी बताओ जो उसके लिए सत्य नहीं है, जो सत्य नहीं है वो बताना था, ये तो मैंने बहुत अच्छे से बताया हुआ है। <clears throat> बताओ। तो इसका आंसर हो जाएगा सी वाला, कि अनुवांशिक रूपांतरण जो आपके किस चीज के लिए होते हैं, खनिज उपयोगों की क्षमता को कम करने के लिए नहीं होते हैं, ये रीजन नहीं होता है। तो आपका यहाँ पे तीसरे वाला आंसर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि डीएनए की संरचना के द्विकुंडली मॉडल हेतु अक्सर किरण विवर्तक के आंकड़े दिए गए हैं, जेम्स वाटसन द्वारा, फ्रांसिस क्रिक द्वारा, या फिर जेम्स वाटसन या फिर फ्रांसिस क्रिक द्वारा, या फिर मोरी मोरिलस विल्किंस, या फिर रोजलिंड फ्रैंकलिन के द्वारा। जल्दी बताओ। ट्वेंटी फोर का डी, डी हो जाएगा। बता तो रहे हैं भैया, पीछे वाले का सी कहा था, इस वाले का डी, डी। अगला प्रश्न है कि प्रोटीन संश्लेषण के केंद्रीय सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? वॉटसन, जैकब, क्रिक, कानबर्ग। जल्दी बताओ। आ, जरूर लगवाएंगे भैया, जरूर लगवाएंगे राहुल गुप्ता, टेंशन मत लो, जरूर लगवाएंगे। क्यों भैया ऐसा क्या हो गया जो दिन माड़े चल रहे तुम्हारे? हम्म हैं जोरजाट, क्या हो गया ऐसा, कितना रो रहा है?
क्रिक क्या हो जाएगा? क्रिक। थर्ड का क्रिक। क्यों नहीं शो रहा हो रहा? पूरा तो शो हो रहा है, किसको शो नहीं हो रहा भैया? क्वेश्चन यहां से लेके ये यहां तक है, किसको शो नहीं हो रहा ये? चलो अगले प्रश्न पे चलते हैं कि डी <clears throat> DNA और आरएनए में समानता है कि वे दोनों न्यूक्लियोटाइड के बहुलक हैं, द्विसूत्री है, समान शर्करा है, शर्करा है, या फिर इसके समान पिरामिडीन है। जल्दी बताओ। देखो अगर पिरामिडीन की बात करो तो एक में थाइमिन होता है, दूसरे में यूरेसिल होता है, ठीक है। शर्करा अलग होती है, एक में डीऑक्सी होती है, डीऑक्सी राइबोज, इसमें खाली राइबोज होती है। द्विसूत्री की बात करो तो द्विसूत्री डीएनए होता है, एक सूत्री होता है आरएनए। तो आपका न्यूक्लियोटाइड के बहुलक ये समानता हो जाएगी। तो A will be your correct answer, A will be your correct answer, ठीक है। डीएनए का चाकू कहलाता है कौन? लाइगेज, गायरेज, प्रतिबंधित endonuclease, helicase. Ligase, gyrase, restricted endonuclease, helicase. जल्दी बताओ। चाकू, नाइफ कौन सा हो जाएगा? एंडोन्यूक्लिएज, प्रतिबंधित एंडोन्यूक्लिएज। तीसरा, आणविक कैंची का भी नाम इसको दिया गया था, आणविक कैंची का भी नाम इसको दिया गया था, है ना। इसी के साथ अगले प्रश्न पे चलते हैं कि वह अभिक्रिया जिससे उपयोगी जीन की कई प्रतिकृतियों का संश्लेषण पात्रों विधि द्वारा किया जाता है। पहला है RAPT, ELISA, REA, PCR. PCR हो जाएगा, पीसीआर। ध्यान तो दो, इसने क्या कहा कि कई प्रतिकृति बनानी है, तो आपका पीसीआर हो जाएगा, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। क्या हो जाएगा इसका पूरा नाम? Polymerase chain reaction. साथ में आपका एलिजा जो है एचआईवी के लिए होता है, एचआईवी के लिए होता है। अगला प्रश्न है कि अगैरोस जेल पर पृथक्करण के पश्चात डीएनए के टुकड़ों को किस डाई की मदद से देखा जाता है? Bromophenol blue, aniline blue, ethidium bromide, aceto acetomarkin carmine sorry. जल्दी बताओ।
जल्दी। तो भाई इथीडियम ब्रोमाइड आपका सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा? इथीडियम ब्रोमाइड। तो third will be your correct answer. अगला प्रश्न है और आखिरी प्रश्न है कि जीन अभियांत्रिकी संबंधित है किससे? लिपिड के परिवर्तन से, न्यूक्लिक अम्लों के परिवर्तन से, कार्बनिक अम्लों के परिवर्तन से या फिर कार्बोहाइड्रेट के परिवर्तन से? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। तो भैया इसका आंसर हो जाएगा न्यूक्लिक अम्लों के परिवर्तन से। तो B will be your correct answer. ठीक है, तो इसी के साथ आपका जो आखिरी प्रश्न है ये होता है समाप्त। और अभी बाकी के और भी बहुत ज्यादा प्रश्न है आपके जो हम कल करेंगे इसको, ठीक है, आज नहीं छोड़ने वाले हैं सारे। देखो बहुत सारे खूब सारे प्रश्न आप लोगों के लिए हैं। और आप लोगों को मैं ये भी बताना चाहूंगी कि इन प्रश्नों के साथ खूब सारे हम क्या करने वाले हैं, अच्छी अच्छी चीजें भी करने वाले हैं। जैसे कि जैसे कि हम आपको दे रहे हैं एक डेली फ्री क्विज, ठीक है। तो आप सभी को क्या कर लेना है सभी बच्चों को कि भाई इसको डाउनलोड कर लेना है। किसको डाउनलोड कर लेना है? ऐप को। अड्डा 24/7 की जो ऐप है प्ले स्टोर पे मिल जाएगी, उसको आप इंस्टॉल करोगे, ठीक है। वहां पे आपको फ्री क्विजेस मिलेंगी। साथ में अगर आप कोई बाय करना चाहते हैं कोर्स, जैसे कि लैब असिस्टेंट, वीडियो या फिर एलडीसी के लिए कुछ बुक वगैरह, कुछ भी किसी भी एग्जाम की बुक, राजस्थान से कोई भी कोर्स, सीयूसीटी वगैरह कुछ भी आप खरीदना चाहते हैं, आपको बस एक कोड लगाना है जो है Y443R, जो नीचे आपको इधर मेंशन भी होगा, इस साइड, इस साइड मेंशन है नीचे। If you look this side then you you are getting a code like ये आ गया, आ गया ना कोड अभी, तो ये आपको यूज कर लेना है। तो इसी के साथ मैं आपसे अलविदा लूंगी और सभी बच्चे जाते जाते सेशन को लाइक कर देंगे, कमेंट करेंगे, शेयर करेंगे, अगर नए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब भी करेंगे, ठीक है। अभी के लिए गुड बाय, बाय बाय।